नमटकार One India Hindi में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवरा सिंग देश में कुरूना का कहर जारी है महराट से लेकर उत्तर प्रदेश तक हर रोज रिकॉर्ड के सामने आ रहे हैं उत्तर प्रदेश में कुरूना का कहर दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है राज में कुरूना से हाला भयावब होते जा रहे हैं इसको देखते हुए इलावाद हाई कोड ने यूपी सरकार को करेफ हैसले लेने को कहा है हाई कोड ने यूपी सरकार को कुरूना संक्रमट से अधिक प्रवाविश शेहरों में दो या तीन सब्ता के लिए फूम लॉकडाउन लगाने पर विचार करने का निर्देश दिया है साथ में कोड ने काग शड़क पर खोईवी ब्यक्ति बिना मास के दिखाई न दे अन्निता कोड पुलिस के खिलाफ अब मानना की कारवाई करेगी यही नहीं कोड ने का कि सामाजिक धार्मिक आयोजनों में पचास आदमी से अधिक इकटा ना हो इसके अलावा खुले मैदानों में अस्थाई अस्पताल बनाकर कोरूना पीड़तों के लाज की विवस्ता का भी निर्देश दिया है यूपी में कोरूना की सिद्धी को लेकर दायरे की जनहितियाचका पर सुनवाई करते हुए नयायमोर्ती शिदार्थ बर्मा और नयायमोर्ती अजीत कुमार की पीट ने यादेश पारित किया है हाई कोट की तरफ से इन सब चीजों को लेकर यूपी सरकार से जवाब तलब किया गया है और इसे लेकर अगली सुनवाई 19 अपरेल को होगी हाई कोट ने का कि जिस तरह से यूपी में कोरूना के मामले बढ़ रहे हैं उसे देखते हुए नाइट कर्फ्यू लगाना छोटा कदम है ये नाइट पार्टी एवं नवरात्री अरमजान में धार्मिक भीर तक सीमित है सुनवाई के दौरान हाई कोट ने यूपी सरकार पतीखी टिपनी भी की कोट ने का कि नदी में जब तूफान आता है तो बांध उसे रोक नहीं पाते फिर भी हमें कोरूना संत्रमन को रोकने के प्रयास करने चाहिए कोट ने का कि दिन में भी गैज जरूरी यातायात खुन्यन्तित किया जाए इतना ही नहीं कोट ने ये भी का कि जीवन रहेगा तो दुवारा स्वास्त ले सकेंगे अज वश्ता भी दुरस्त हो जाएगी कोट ने का द विकास ब्यक्तियों के लिए है जब आदमी ही नहीं रहेंगे तो विकास का क्या अथ रह जाएगा बताने के उत्तर प्रदेश में बीते दिन कूरुना के 18,000 से ज़्यादा नए किस सामने आये थे लखनु में ही अकेले 5,382 नए मरीज मिले थे प्रयाग राज में 1,856, कानपुर में 1,271 और बारानसी में 1,404 मरीज सामने आये थे इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रहे है बने इंडिया हिंदी के साथ